हेलो स्टूडेंट्स, आज आप लोग देखेंगे VVI short type question का दूसरा भाग यानी पार्ट 2, और ये क्लास 10th का पहले प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। तो ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए इस प्रकार का क्वेश्चन आ गया ट्रिको का तो फिर घबरा जाइएगा, ये लघुत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए कह रहा है कि यदि tan theta plus sec theta equal to L, तो सिद्ध करें कि to prove that sec theta equal to L square plus 1 by 2L। यहाँ पर ये 1 है, ठीक है। तो चलिए देखिए कैसे बनेगा। तो ये चीज दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम लिख देंगे चूंकि tan theta plus sec theta equal to L, ये दिया हुआ है, हमें ये सिद्ध करना है सेक थीटा बराबर इतना। तो हम इसको बनाएंगे, राइट हैंड साइड से बना लेते हैं, ठीक है। राइट हैंड साइड में क्या है, एल स्क्वायर प्लस 1 बटा 2L, यानी कि इससे बनाकर हमको सेक थीटा लाना है। यही जब आ जाएगा तो समझिए कि प्रूव्ड हो गया, ठीक है। अब एल स्क्वायर है तो एल बराबर कितना दिया है, tan theta plus sec theta, तो हम एल की जगह पर tan theta plus sec theta को पुट कर देंगे, यानी कि tan theta plus sec theta का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर प्लस 1, और बाटा में क्या है 2, और एल की जगह पर यही रखना है, यानी कि इसको कोष्ठ में लिख देंगे। क्यों इसलिए लिखेंगे क्योंकि ये डबल पद में है, कोष्ठ में लिखना पड़ेगा। तो tan theta plus क्या हो जाएगा, सेक थीटा, ठीक है। अब यहां पर देखिए फॉर्मूला लग जाएगा आपका a plus B का होल स्क्वायर, तो a plus B का होल स्क्वायर फॉर्मूला लगा दीजिए, क्या होता है tan square theta plus sec square theta plus 2 tan into sec theta, tan theta into sec theta, ठीक है। और यहाँ पर प्लस 1 है तो प्लस 1 लिख दीजिए, बाटा में हो जाएगा, इसको लिखते जाएंगे अभी tan theta plus sec theta, ठीक है। अब देखिए tan square theta plus 1 बराबर फॉर्मूला होता है, आप लोगों को पता होगा, tan square theta plus 1 बराबर होता है sec theta, sec square theta, ठीक है। तो हम मान लीजिए कि tan square theta plus 1 इसका मान हम लिख देते हैं, तो क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा, अब प्लस सेक स्क्वायर थीटा पहले से यहाँ पर है, प्लस यहाँ पर 2 tan theta into sec theta, ध्यान से देखिएगा, और 1 के बदला में यहाँ पर tan square theta plus 1 बराबर सेक स्क्वायर थीटा हम लिख चुके हैं।
बाटा में हो जाएगा 2 into tan theta plus sec theta, ठीक है। चलिए यहां पर देखिए, अब देखिए sec square theta plus sec square theta बराबर क्या हो जाएगा, 2 सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। और यहां पर प्लस है 2 tan theta into sec theta, बाटा हो जाएगा 2 into tan theta into plus sec theta, ठीक है। अब यहां पर देखिए ये डबल पद में 2 है सेक थीटा है, 2 है सेक थीटा है, तो हम 2 सेक थीटा क्या कर देंगे, कॉमन ले लेंगे। तो 2 सेक थीटा कॉमन लेंगे तो इसमें क्या बचेगा, सेक थीटा, और प्लस में 2 निकल गया है, सेक थीटा निकल गया है, तो बच गया क्या, tan theta. अब बाटा में हो गया 2 tan theta plus sec theta, ठीक है। अब यहां पर देखिए ये दोनों जो है कट जाएगा, क्योंकि tan theta plus sec theta लिखिए या sec theta plus tan theta, दोनों प्लस में है तो हम लिख सकते हैं, कट गया, और ये दो दो कट जाएगा तो क्या बचा, सेक थीटा। अब यहां पर ध्यान दीजिए इतना बराबर सेक थीटा आ गया और यही हमको सिद्ध करना था, यानी कि बराबर LHS हो गया, और यहां पर हम लिख देंगे प्रूफ्ड, ठीक है। समझ में आ गया। तो ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था, इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। अगर मान लीजिए क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग अब बना सकते हैं। तो चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन, ये तीन क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, और ये जो ऊपर वाला दोनों है तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछते हैं। अब यहाँ पर देखिए शून्यांक जो है, शून्यांक मतलब शून्यक रूट पी तथा क्यू है, और इसमें कभी अल्फा तथा बीटा दे देता है, अंतर सिर्फ इतना होता है। अब यहाँ अल्फा बीटा हो जाएगा तो यहाँ पर alpha square plus beta square का मान निकालना है, यही अंतर है। तो चलिए इसको बनाने से पहले एक चीज हम आप लोगों को बताना चाहते हैं। जैसे कहता है कि मूलों की प्रकृति ज्ञात करें, तो मूलों की प्रकृति क्या ज्ञात करना है, जैसे आप लोगों को पता होगा कि d बराबर निकालते हैं b² minus 4ac, ठीक है। तो d क्या है, ये है विवेचक, ये क्या है, विवेचक है। इसको हम विविक्तकर भी कहते हैं, विविक्तकर। इसको कभी कभी पूछता है कि जैसे समीकरण दे देगा, मान लीजिए कोई समीकरण है, बहुपद दे दिया, बहुपद या समीकरण भी दे देता है, तो x² minus x minus 6, ठीक है। और यहाँ पर मान लीजिए लिख दिया बहुपद इतना है, तो विवेचक ज्ञात करें, या कभी कहेगा विविक्तकर ज्ञात करें, या डी कहेगा, ठीक है। तो आपको सिर्फ d निकालना है। जब आप d निकाल लीजिए, मान लीजिए यहाँ पर एक बराबर a बराबर 1 हो गया, b बराबर -1 हो गया, c बराबर यहाँ पर क्या आ गया -6 आ गया। तो आपको विवेचक ज्ञात करना है या विवेकतर ज्ञात करना है तो आप क्या करेंगे, d बराबर निकाल देंगे। तो b का मान क्या है -1 स्क्वायर, ठीक है, -4, a का मान क्या है 1 है, और यहाँ पर c का मान है -6, तो -6 लिख देंगे। तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 1, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस, 4 6 24, यानी कि ये दोनों जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 25। अब ये विवेचक या विवेकतर या डी निकल गया, तो आप यहाँ पर आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। अगर इसी क्वेश्चन में मान लीजिए क्वेश्चन लिखकर आप कहता है कि मूलों की प्रकृति ज्ञात करें और बराबर में मान लीजिए 0 दे देगा, या शून्यकों की प्रकृति ज्ञात करें, या शून्यक नहीं कहेगा ऐसे ही कह देगा कि प्रकृति ज्ञात करें, तो आपको क्या करना है, जब यहां तक निकाल लिए ना, तो देखिए यहां तक निकालने के बाद आपको क्या लिखना है, प्रकृति यही है, चूंकि d, अब d क्या है 25 है, तो जो 25 है d बड़ा हो गया कहां से, शून्य से, तो मूलों का, इसलिए यहां पर लिख देंगे, इसलिए मूलों का अस्तित्व है, अस्तित्व है, अतः मूल वास्तविक एवं क्या होंगे, जब बड़ा रहेगा तो क्या होगा, भिन्न या असमान, वास्तविक एवं भिन्न होंगे या वास्तविक एवं असमान होंगे। अच्छा, यहां पर एक सूत्र यहां पर समझ लीजिए, जब d बड़ा होगा 0 से तो क्या होगा, मूल वास्तविक एवं भिन्न। जब d छोटा होगा 0 से तो कोई मूल नहीं होगा, मूल होगा ही नहीं, ठीक है। और यहां पर जब d बराबर हो जाएगा 0 से तो इसका हो जाता है मूल वास्तविक हो जाएगा और वह समान हो जाएगा। जहां भिन्न लिखे वहां पर क्या लिखेंगे, समान। तो जब d बराबर 0 होगा तभी मूल समान होगा। तो इस पर एक क्वेश्चन है यहाँ पर कि जिसके मूल दोनों मूल बराबर हो तो इसी टाइप पर बनेगा। तो चलिए एक क्वेश्चन भी हो गया। यहां पर क्या कर रहा है, k का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए y -1 बहुपद इतना के गुणनखंड है। तो हम इसके मान को रख कर देख लेंगे, एक शून्य का आपका मिल गया है, ठीक है। तो हम लिखेंगे सबसे पहले कि y बराबर, चूंकि y -1 बराबर यहाँ पर क्या हो गया 0, क्योंकि एक शून्यक निकालना है तो हम शून्य करेंगे, ठीक है। तो y बराबर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो अब यहाँ पर हमारा दिया हुआ है px बराबर px नहीं है, जैसे जब y है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, py लिख देंगे, ठीक है। तो py बराबर क्या हो जाएगा, चलिए देखिए यहाँ पर जहाँ y है वहाँ क्या लिखना है, 1 लिखना है। तो देखिए p1 हो जाएगा क्या, जहाँ जहाँ y है वहाँ वहाँ क्या लिखेंगे, 1 लिख देंगे। तो 2 गुना 1 पावर 3 प्लस 9 गुना 1 पावर 2 प्लस 1 प्लस के। तो देखिए ये कितना हो गया, 2 हो जाएगा। 1 के 3 बार गुना कीजिए तो क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, तो 2 हो जाएगा, यहाँ पर 9 हो जाएगा और प्लस 1 और प्लस के। अब यहाँ पर देखिए जब हम 9 1 10 1 2 12 जब इधर लाएंगे तो हो जाएगा -12, अब बराबर में उधर के है, यानी कि के बराबर हो जाएगा -12। आपका जो है यही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिए जो दिया हुआ है, पहले हम लिख देंगे द्विघात समीकरण। हमने पिछले वीडियो में बताया था कि द्विघात समीकरण और द्विघात बहुपद में क्या अंतर है। जैसे कि ax² plus bx plus c जब हो तो द्विघात बहुपद उसको बोलेंगे, और जब बराबर 0 हो जाए तो द्विघात समीकरण। ये है उसका व्यापक रूप। तो द्विघात समीकरण यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर हो गया a बराबर 2 हो गया और b बराबर k हो गया और c बराबर क्या हो गया, -3, ठीक है। अब देखिए चूंकि मूल बराबर होंगे जब d बराबर 0 हो, जब d बराबर 0 होगा तो मूल क्या हो जाएगा, बराबर। तो यहां पर देखिए d बराबर क्या होता है, b² minus 4ac होता है। अब बराबर में हम 0 लिख देंगे तो b का मान क्या है, k है, तो k² minus 4 गुना 2 गुना -3 बराबर 0 हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए k² बराबर 4 3 12, 12 दूनी 24, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस 24 बराबर 0। तो k बराबर हो जाएगा k² बराबर -24, ठीक है। यहाँ पर -3 दिया है, ठीक है, क्वेश्चन में -3 होगा, तो जब -3 होगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, +3 होगा, तो ये प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा और प्लस हो जाएगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस, तो जब माइनस आएगा तो यहाँ आ जाएगा प्लस, तो k बराबर हो जाएगा प्लस माइनस रूट अंडर 24, ठीक है।
तो यहां पर देख लीजिए थोड़ा सा, इसको हम निकाल सकते हैं के बराबर, यहां पर इसलिए डाल दीजिए। अब 24 है, 24 के क्या करेंगे, 24 से गुणनखंड करेंगे तो हो जाएगा 12 दूनी 24, 2 6 12 और 2 3 6, तो 2 2 निकल जाएगा, तो 2 रूट क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। ठीक है, के बराबर इतना हो जाएगा। यहाँ पर हम प्लस माइनस में लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर k का मान जो है प्लस में रखिए या माइनस में रखिए, तो इतना ही आपका आंसर हो जाएगा। ऐसे समझ में आ ही जाएगा, कोई भी क्वेश्चन नंबर लिख सकते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर हो गया fx बराबर इतना दिया है, तो सबसे पहले हम इसके आप लिख देंगे fx बराबर 2x² minus 7x plus 3, ठीक है। और ये द्विघात बहुपद है, इसका शून्यक दिया है p तथा q, alpha beta भी दे देगा, ठीक है, कुछ भी देगा आपको, उसका जो दिया है उसके हिसाब से बनाना है। पहले आप लोगों को बताए थे कि अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बटा ए, और अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटा ए होता है। ये हम पिछला वीडियो में बताए थे, तो यहाँ पर यूज होने वाला है, देखिएगा, ध्यान दीजिएगा। अब अल्फा बीटा के जगह पर p तथा q है, तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, a बराबर यहाँ पर हो जाएगा 2, b बराबर -7 और c बराबर 3। इसके शून्यक p तथा q दिया है। अब इसके शून्य क्या दिया है, p तथा q, तो हम p तथा q के अनुसार बनाएंगे तो मूलों का क्या लिख देंगे, योगफल। मूलों का योगफल बराबर क्या हो जाएगा, माइनस बी बटा ए। तो माइनस बी बटा ए यानी कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, -7, और b का मान -7 है और माइनस पहले से है तो ये प्लस हो जाएगा, और यहाँ पर लिख देते हैं 2, ठीक है। और मूलों का गुणनफल यानी p into Q बराबर क्या होता है, c बटा ए। तो c का मान 3 है और a का मान 2 है। हमें निकालना है, इसलिए p square plus q square बराबर सूत्र लगा दीजिए, p square plus q square यहाँ पर है, तो आपको निकालना है a square plus b square. तो आपको यहाँ पर सूत्र लिख देते हैं, देखिए यहाँ पर सूत्र आपको लिख देते हैं, a square plus b square बराबर क्या होता है, a plus B का होल स्क्वायर और माइनस 2ab। अब यहाँ पर a के जगह पर p है और q के जगह पर b के जगह पर q है, ठीक है, तो यही सूत्र लग जाएगा। तो क्या है, a plus B का होल स्क्वायर यानी कि p plus Q का whole square minus 2pq यानी कि 2pq हो जाएगा। अब यहां पर मान रख दीजिए, ठीक है, P plus Q यहाँ पर कितना दिया है 7/2, इसका होल स्क्वायर होगा -2, PQ कितना है 3/2। अब ये तो कट गया, यहाँ पर हो गया 49/4 अब माइनस हो गया 3। तो देखिए यहाँ पर 49 माइनस 12/4 होगा, यहाँ पर बाटा पर घटाव बना दिए, बाटा में एक हो गया। तो देखिए क्या हो जाएगा, इसको घटाइए तो बचेगा 7 और ये क्या बचेगा 3 बच जाएगा, ठीक है। अब बाटा में हो गया 4 और यही आपका हो जाएगा आंसर। इसका मान 37/4 आ जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए आगे मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।